Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे Maths के इंपॉर्टेंट प्रश्नों की जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। दोस्तों मैं आपको बता दूं, मैं Maths के वीडियो पार्ट वाइज करा रहा हूं। ये आपका पार्ट नंबर 46 है। यदि 45 तक आपने नहीं देखा है तो चैनल की प्लेलिस्ट में Maths गणित पार्ट के नाम से आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, उसमें आपको सभी वीडियो पार्ट वाइज मिल जाएंगे, आप देख लेना। ठीक है, ये आपका पार्ट नंबर 46 है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है आपका, किसी वस्तु को 1920 रुपये में बेचने पर अर्जित लाभ का प्रतिशत उसी वस्तु को 1280 रुपये में बेचने पर हुई हानि के प्रतिशत के बराबर है। वस्तु को कितने मूल्य में बेचा जाए कि 25% का लाभ हो। क्लियर दोस्तों, देखिए जब भी आपको दो दो विक्रय मूल्य दिए जाएं, दो दो विक्रय मूल्य, एक तो 1920 रुपये में बेचा जा रहा है, एक 1280 में बेचा जा रहा है। क्लियर है, एक बार क्या होता है लाभ, एक बार क्या होती है हानि। क्लियर है, और लाभ और हानि क्या है दोस्तों, बराबर है। लाभ और हानि का जो प्रतिशत है क्या है दोस्तों, आपस में बराबर है। क्लियर है, यहां पर दे रखा है प्रतिशत के बराबर है, लाभ और हानि दे रखा है। दो दो आपको विक्रय मूल्य दिए जाएं, एक बार लाभ दिया जाएगा, एक बार हानि, और क्या कहा जाएगा, लाभ हानि का प्रतिशत बराबर है। क्लियर है, क्लियर दोस्तों, यहां तक बात समझ में आ गई, लाभ और हानि का प्रतिशत क्या है, बराबर है। अब आपसे क्या पूछा गया है, वस्तु को कितने मूल्य में बेचा जाए कि 25% का लाभ हो सके। क्लियर है, कितने में बेचा जाए, तो सबसे पहले तो आपको क्रय मूल्य पता होना चाहिए, कॉस्ट प्राइस पता होना चाहिए वस्तु का, तभी तो पता करेंगे कितने में बेचा जाए। क्लियर है, तो सबसे पहले कॉस्ट प्राइस कैसे पता करेंगे, जो आपको दो दो विक्रय मूल्य दिए गए हैं दोनों को कर दो प्लस, दो से कर दो डिवाइड। क्या है, 1920 प्लस का 1280। क्लियर है, इसे कर देंगे आप दो से डिवाइड कर दीजिए दोस्तों। अब देखिए इनको सबसे पहले जोड़ लेंगे, 1280 1920 को जोड़ लो, 80 को जोड़ लो पहले, इसमें 1920 से 80 को जोड़ लेंगे 2000, बचेगा कितना 1200, तो ये कितना हो जाएगा ऊपर, ये हो जाएगा 3200। इनको जोड़ा 3200 आ गया, दो से कर दो डिवाइड, दो से डिवाइड करेंगे 3200 कितना आ जाएगा 1600। ये क्या है दोस्तों आपका कॉस्ट प्राइस, मतलब सीपी आ गया। अब हमें पता चल गया 1600 रुपये हमारे वस्तु का क्रय मूल्य है। ठीक है, अब क्या कह रहा जाए, इसे कितने मूल्य में बेचा जाए कि 25% का लाभ हो, तो 25% का लाभ निकालना है दोस्तों, तो निकाल लीजिए 1600 का 25% निकाल लीजिए, डिवाइड में 100, जीरो से यहाँ पर दो जीरो आप कटा दीजिए, 25 का 16 से आप मल्टीप्लाई कर दीजिए, कितना हो जाएगा दोस्तों, ये हो जाएगा 16 पंजे 80, 80 का जीरो कैरी का 8 आ जाएगा, 16 दूनी 32 और 8 कितना हो जाएगा 40 हो जाएगा। कितना निकल के आया दोस्तों 400। तो देखिए कॉस्ट प्राइस हमारा कितना था 1600, कॉस्ट प्राइस हमारा 1600 था। क्लियर है, जब हम इसे 25% पर बेचते हैं, जब हम इसे 25% पर बेचते हैं तो कितना मूल्य और मिलता है हमें, 400 रुपये का फायदा होता है। क्लियर दोस्तों, 1600 रुपये की वस्तु को 25% के लाभ पर बेचते हैं, कितना मिलता है, 400 मिलता है। क्लियर है, तो कॉस्ट प्राइस हमारा कितना था 1600, लाभ का इसमें 400 और जोड़ दीजिए, क्लियर है, कितना मिल जाएगा? दो हज़ार रुपये मिल जाएगा। यही आपका आंसर हो जाएगा। क्या कहा था आपसे कि वस्तु को कितने मूल्य में बेचा जाए कि पच्चीस परसेंट का लाभ हो। वस्तु को दोस्तों दो हज़ार रुपये में हम बेचेंगे तो हमें क्या होगा, पच्चीस परसेंट का लाभ होगा, क्योंकि हमारी जो वस्तु थी कितने रुपए की थी, सोलह सौ रुपये की वस्तु थी। इस सोलह सौ रुपये की वस्तु को दो हज़ार रुपये में बेचेंगे तो चार सौ रुपये का मतलब लाभ हो जाएगा। चार सौ रुपये कितने के बराबर है, पच्चीस परसेंट के बराबर है, क्योंकि हमने यहाँ से पच्चीस परसेंट निकाल लिया, चार सौ निकल के आया। क्लियर दोस्तों, उम्मीद करता हूँ इस क्वेश्चन में आपको कोई भी डाउट नहीं होगा, अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, यदि चार आदमी छियानवे मीटर लंबी दीवार को दो दिन में बना सकते हैं तो छह आदमी बहत्तर मीटर लंबी दीवार को कितने दिन में बनाएंगे? क्लियर है, इसके लिए एक सिंपल फॉर्मूला होता है M one D one upon में डब्ल्यू वन बराबर M two D two upon में कितना, डब्ल्यू टू। ये सिंपल सा फॉर्मूला होता है, मैंने इसके ऊपर सवाल कराए हैं। यदि आप रेगुलर हमारे वीडियो देखते हैं तो आपको पता होगा इसे कैसे यूज़ करना है। ठीक है, एम वन का मतलब क्या है, मैन, मैन कितने दिन रखे हैं, चार, तो चार रख दीजिए। डी का मतलब क्या है, दिन, कितने दिन है दोस्तों, दिन है आपके दो दिन। क्लियर है, कोई डाउट नहीं होना चाहिए, दो दिन। वर्क, काम कितना है, वर्क आपका छियानवे मीटर दीवार बनाने का काम है, कितना है दोस्तों, छियानवे, तो यहाँ पर आप छियानवे रख दीजिए। क्लियर, कोई डाउट नहीं होना चाहिए, बराबर। बाद में कितने आदमी हो रहे हैं, मैन दे रखा है ना, बाद में कितने हो रहे हैं, मैन सिक्स हो रहे हैं। क्लियर है, कोई डाउट नहीं। काम कितना कर रहे हैं, बहत्तर मीटर की दीवार बना रहे हैं, तो वर्क के नीचे वर्क रख देंगे आप। कितना वर्क है आपका, बहत्तर मीटर की दीवार बना रहे हैं। पूछा क्या गया है, कितने दिन में बनाएंगे, दिन मतलब डी टू आपसे ये डी टू पूछा गया है, वर्क आपको दिया गया है सेवेंटी टू। क्लियर दोस्तों, यहाँ तक तो कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए। अब देखिए बस आप इसे कटा लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। छः से बहत्तर कट जाएगा, कितनी बारी, बारह बार कट जाएगा। क्लियर दोस्तों, कोई डाउट नहीं होना चाहिए। अब देखिए ये इक्वल में है और नीचे नीचे है, जब इक्वल में होता है तो नीचे नीचे कट जाता है, ऊपर ऊपर कट जाता है, तो बारह से इस छियानवे काट दीजिए, कितनी बार जाएगा, बारह अट्ठे छियानवे होता है। क्लियर दोस्तों, यहाँ तक कोई डाउट नहीं होगा। अब देखिए इसे कटा लीजिए, चार से आठ कितनी बारी कट जाएगा, चार दूने का आठ कट जाएगा। क्लियर, ये भी कट गया। अब ये नीचे से ये दो कट जाएगा एक बारी, दो एकम दो कट गया एक बारी, तो क्या बचा इधर, क्या बचा दोस्तों आपका एक बचा, इक्वल के इस साइड में एक बचा, इक्वल के इस साइड में क्या बचा, डी टू, डी टू ही तो फाइंड करना था। तो कितने दिन में बहत्तर मीटर की जो दीवार है उसे कितने दिन में बना पाएंगे दोस्तों, एक दिन में बना देंगे। ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। क्लियर है, M one D one W one बराबर M two D two W two. देखिए इसमें क्वेश्चन और कैसे पूछा जाता है, इसमें ऐसे भी पूछा जाता है, यदि चार आदमी, यदि चार आदमी बीस हजार रुपये दो दिन में कमाते हैं, यदि चार आदमी बीस हज़ार रुपये दो दिन में कमाते हैं तो जो बीस हज़ार होगा वो कहाँ पर आ जाएगा दोस्तों, वो आ जाएगा आपका डब्लू की जगह पर। क्लियर है? क्लियर दोस्तों बात। डब्लू की जगह पर क्या आ जाएगा, दो हज़ार आ जाएगा। जो वर्क रहेगा वो नीचे आ जाएगा और आपका आदमी यहाँ पर रहेगा, कितने दिन है वो यहाँ पर रहेगा। क्लियर दोस्तों? तो उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन भी आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका ए अनुपात बी बराबर आठ अनुपात पंद्रह, बी अनुपात सी बराबर पाँच अनुपात आठ, सी अनुपात डी बराबर चार अनुपात पाँच है, तो ए अनुपात डी बराबर क्या होगा? क्लियर है? ए अनुपात डी बराबर क्या होगा? सबसे पहले तो इनको लिख लेते हैं। ए अनुपात बी अनुपात सी अनुपात डी, यही तो है। ए कितना दिया गया है? आठ, ए दिया गया है आठ। क्लियर है? बी कितना दिया गया? पंद्रह, बी दिया गया है दोस्तों आपको पंद्रह। क्लियर है? अब यहाँ पर आ जाते हैं, बी कितना दिया गया आपको पाँच, तो बी के नीचे बी का मान लिखेंगे। यहाँ बी का पहले से पंद्रह है, बाद में बी का कितना दे रखा पाँच, तो बी के नीचे बी का लिखेंगे। अब दूसरी लाइन स्टार्ट हो गई। क्लियर है? अब सी का कितना दे रखा आठ, तो सी का यहाँ पर नहीं लिखेंगे, ये दूसरी लाइन स्टार्ट हो गई है, यहाँ पर लिखेंगे सी का। क्लियर दोस्तों, बात खत्म हो गई। अब देखिए अनुपात है, अब क्या कहेगा, सी का एक और मान दिया गया चार, तो सी के नीचे एक और अनुमान लिखेंगे चार। यहाँ पर सी का कितना था दोस्तों, आठ था, तो यहाँ पर कितना लिखेंगे, आठ लिखेंगे। क्लियर है? अब देखिए सी का एक और दे रखा है चार, तो सी के नीचे सी का एक और आ जाएगा चार दे रखा है, लिख लिया। अब कितना दे रखा है, डी का कितना दे रखा है पाँच, डी का दे रखा दोस्तों आपको पाँच, लिख लिया। ठीक है दोस्तों, बात समझ में आ गई यहाँ तक। ये चार है, ये पाँच है। अब देखिए ये जगह खाली रह गई है, यहाँ पर ये भी खाली है, ये भी खाली है, तो जो खाली जगह पर क्या लिखेंगे उसके बराबर वाली संख्या। ये स्थान खाली है, यहाँ इसके बराबर में क्या है पंद्रह, तो पंद्रह लिख देंगे। यहाँ खाली है इसके बराबर में क्या है पंद्रह, तो पंद्रह लिख देंगे। क्लियर दोस्तों, ये खाली है इसके बराबर में क्या है आठ है, तो आठ लिख देंगे। ये खाली है इसके बराबर में क्या है चार, तो चार लिख देंगे। अब देखिए अनुपात, ये खाली है इसके बराबर में पाँच है तो पाँच, ये खाली है इसके बराबर में चार है तो चार लिख दिया। क्लियर दोस्तों, सभी खाली स्थान आपके भर चुके हैं। आप देखिए इनका ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दीजिए, ठीक है। आठ पंजे चालीस, चालीस का करेंगे चार में एक सौ साठ हो जाएगा। क्लियर है, यहाँ पर हो जाएगा एक सौ साठ। अनुपाते पंद्रह पंजे पचहत्तर, पचहत्तर का करेंगे चार में कितना हो जाएगा तीन सौ, यहाँ तो कोई डाउट नहीं होना चाहिए। पंद्रह अट्ठे कितना होता है दोस्तों एक सौ बीस, एक सौ बीस का करेंगे चार में कितना हो जाएगा चार सौ अस्सी हो जाएगा। क्लियर है दोस्तों। पंद्रह अट्ठे कितना होता है एक सौ बीस, एक सौ बीस का करेंगे पाँच में कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा दोस्तों छः सौ। क्लियर। अब जो कटता है उसे काट लीजिए। देखिए ये जीरो, ये जीरो, ये वाला जीरो और ये वाला जीरो कट गया। क्लियर है। अब दो से कटा के देख लीजिए, दो से कट जाएगा सोलह कितनी बारी आठ बारी, ये कितनी बारी कटेगा पंद्रह बारी, ये कटेगा चौबीस बारी और ये कटेगा तीस बारी। क्लियर दोस्तों, ये कट गया।
काट दिया दोस्तों। अब देखिए आपसे पूछा किसका गया था, ए और डी का। ए का किसका निकल के आया है, ए का निकल के आया है दोस्तों आपका आठ, और डी का पूछा गया था, डी का कितना निकल के आया है, तीस निकल के आया है। आठ और अनुपात तीस निकल के आया है। यदि ये कट के और छोटा हो सकता है तो काट दीजिए, क्लियर है। और छोटा हो रहा है तो इसे काट के छोटा कर दीजिए, दो से काट लेते हैं, दो से कट जाएगा दो चौके आठ, दो से कट जाएगा पंद्रह बारी। ए अनुपात डी कितना निकल के आया है, चार अनुपात पंद्रह निकल के आया है। तो चार अनुपात पंद्रह किस ऑप्शन में है, डी ऑप्शन में दे रखा है, यही हमारा सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है। देखिए दोस्तों कभी कभी आपसे ए और डी का मान पूछ लिया है, लेकिन ज़्यादातर क्या पूछेगा, ए बी सी डी, यहाँ डी तक दिया गया है, ए बी सी डी तक दिया गया तो ए बी सी डी चारों का पूछेगा। कभी कभी ऐसा होता है आपसे कि दो का पूछ लिया जाए या चारों में से तीन का पूछ ले। वेरी सिंपल है, आप ऐसे ही करते जाइए, सिंपल तरीका है। मैंने दोस्तों अनुपात वाले चैप्टर से वीडियो बनाए हैं, यदि आपको कोई कंफ्यूजन है इस क्वेश्चन में तो अनुपात वाले वीडियो आप देख लेंगे तो कंफ्यूजन आपका दोस्तों दूर हो जाएगा। क्लियर है, समझ में आ रहा है दोस्तों? और उम्मीद करता हूं ये क्वेश्चन भी आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, एक लड़के को किसी संख्या को 25 से गुणा करने को कहा जाता है, लेकिन वह उस संख्या को बावन से गुणा कर देता है, उसका उत्तर सही उत्तर से 324 अधिक आता है, तो गुणा करने वाली संख्या क्या थी? देखिए कोई भी संख्या होगी, उस संख्या का गुणा करना था कितने में, 25 में। कितने से कर दिया गुना, बावन से ज़्यादा से कर दिया, तो दोस्तों जो सही उत्तर था उससे ज़्यादा संख्या आएगी। क्लियर। यदि कम से कर देता तो सही उत्तर से कम संख्या आती। लेकिन सबसे पहले हमें वही संख्या फाइंड करनी है, वो संख्या क्या थी जिसका मल्टीप्लाई हमें कितने में करना था, 25 में करना था। क्लियर दोस्तों, क्या करेंगे, कितने में करना था मल्टीप्लाई, 25 में करना था, कितने में कर दिया, बावन में कर दिया, ज़्यादा में कर दिया ना, अंतर कर लो दोनों का, बावन में से 25 को घटा देंगे कितना आएगा, 27 आएगा। मतलब कितने से ज़्यादा कर दिया गुना, 27 संख्या ज़्यादा से कर दिया, और कितना आंसर अधिक आया, 324 अधिक आया। तो आपका दोस्तों ये 27 324 के बराबर हो जाएगा। संख्या में कितना ज़्यादा से गुना किया है, 27 से, और आंसर में कितना ज़्यादा आया है, 324 ज़्यादा आया है। सही उत्तर से कितना ज़्यादा आया है, 324 अधिक आया है। ठीक है दोस्तों, बात समझ में आ रही है। 25 से करना था, कितनी संख्या ज़्यादा से गुना कर दिया, 27 से, और कितनी संख्या ज़्यादा आंसर आ गया, 324, तो ये 27 324 के बराबर हो जाएगा। जब 27 324 के बराबर है तो एक बराबर निकाल लेंगे हम, एक का मान निकाल लेंगे, तो एक का मान कैसे निकालेंगे, 324 बटे में कितना आ जाएगा दोस्तों, 27 आ जाएगा। क्लियर है। अब 27 से 324 पूरा पूरा दोस्तों 12 बार में कट जाएगा। तो वो संख्या हमारी दोस्तों क्या थी जिसका मल्टीप्लाई करने को कहा गया था, वो संख्या 12 थी जिसका मल्टीप्लाई करने को 25 से कहा गया था। करके देख लेते हैं, 12 थी वो संख्या, 12 का मल्टीप्लाई करने को कहा गया था 25 से, कर लेते हैं। 12 का मल्टीप्लाई 25 से करेंगे कितना आ जाएगा दोस्तों, 300 आ जाएगा।
क्लियर है, सिंपल सी बात है, 300 आ गया। कैसे आ गया, 25 का 2 में करेंगे 50 का 0 कैरी का 5, 25 एकम 25 और कैरी का 5 कितना हो जाएगा 30, हो गया दोस्तों 300। 300 आंसर आता हमारा। क्लियर है, यदि हम 12 का मल्टीप्लाई 25 से करते आंसर आता हमारा 300, लेकिन हमने कितने से गुना कर दिया, बावन से कर दिया, तो बावन से भी चेक कर लेते हैं। क्लियर दोस्तों, बावन से चेक कर लेते हैं। क्लियर है, बारह दूनी चौबीस हो जाएगा, चौबीस का चार कैरी का दो, बारह पंजे साठ और दो कितना हो जाएगा बासठ हो जाएगा, मतलब 624 आंसर आ गया। क्लियर है, आंसर आना था हमारा 300, आ कितना गया 624, और कितना अधिक आया है 324 अधिक आया है। क्लियर है, तो क्या इससे ये 324 अधिक है, चेक कर लो जो, तो 624 में से आप 300 को घटा दीजिए, मैं इधर घटा देता हूँ। 624 में से कितना घटा देना है 300, पता चल जाएगा कितना अधिक आया था। 4 में से 0 गया 4, 2 में से 0 गया 2, 6 में से 3 गया 3, तो कितना अधिक आया था 324, यहाँ भी 200 324 अधिक आ रहा है। क्लियर है, आपने सब तरफ से चेक कर लिया, कोई भी डाउट इस क्वेश्चन में नहीं छोड़ा है ताकि आपको कंफ्यूज हो ना जाए। वो संख्या क्या थी, 12 थी, कैसे निकाली पता चल गया दोस्तों। तो उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन भी आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, एक रेलगाड़ी एक निश्चित गति से 240 किलोमीटर की दूरी 8 घंटे में तय करती है। पहले से भी एक पूर्णांक एक बट्टे दो गुना वेग से 540 किलोमीटर की दूरी तय करने में कितना समय लगेगा। ठीक है दोस्तों, देखिए यहाँ पर क्या करा, एक रेलगाड़ी एक निश्चित गति से, गति आपको नहीं पता है, चाल आपको नहीं पता है, तो चाल निकालेंगे सबसे पहले। चाल बराबर क्या होता है, दूरी बट्टे समय। ठीक है, ये दोस्तों आपका चाल बराबर होता है। दूरी कितनी दी गई है 240 किलोमीटर की, 240 रख दिया। समय कितना है 8 घंटे का, 8 रख देंगे। 8 से कटा दीजिए कि आठ तिहाई चौबीस और एक ही जीरो, मतलब 30 किलोमीटर पर आवर की क्या है चाल है। चाल आपने निकाल ली कितनी है 30 किलोमीटर पर आवर की दोस्तों आपकी चाल हो गई। यहाँ तो कोई डाउट नहीं होना चाहिए। अब क्या कह रहा है, पहले से भी डेढ़ गुना वेग से, वेग का मतलब है दोस्तों यहाँ पर चाल। क्लियर है, पहले कितनी गति थी 30 किलोमीटर पर आवर की, अब इसका भी डेढ़ गुना वेग कर दिया जाए, मतलब इसकी डेढ़ गुना चाल कर दी जाए तो 540 किलोमीटर की दूरी तय करने में कितना समय लगेगा। क्लियर दोस्तों, बात समझ में आ रही है। हमारी कितनी किलोमीटर की चाल निकल के आई है 30 किलोमीटर की, इसका डेढ़ गुना कर दो। कैसे करते हैं दोस्तों, डेढ़ गुना नहीं पता है, कर देते हैं। सबसे पहले इसे सॉल्व करो, दो एकम दो, दो में एक जोड़ेंगे तीन बट्टा दो, कितनी यहाँ पर चाल है 30 की, गुना कर देंगे कितने से, तीन बट्टे दो से कर देंगे, दो से कटेगा पंद्रह बार, पंद्रह तीन कितना जाएगा पैंतालीस, तो आपकी चाल कौन सी आ गई नहीं, पैंतालीस किलोमीटर पर आवर की चाल आ गई। पहले चाल कितनी थी 30 किलोमीटर पर आवर की, लेकिन जब 30 किलोमीटर का क्या कर दिया हमने, डेढ़ गुना कर दिया, तो चाल होगी 45 किलोमीटर पर आवर की। आपसे क्या पूछा है कितना समय लगेगा, तो समय बराबर दोस्तों क्या होता है, समय बराबर होता है दूरी बट्टे चाल।
क्लियर है? दूरी बट्टे चाल। दूरी कितनी है? 540 की है, 540 लिख दो। चाल कितनी है? 45 की है, 45 लिख दो। बस इसे कटा लीजिए दोस्तों, आपका आंसर यहाँ पर आ जाएगा। क्लियर है? सबसे पहले कटेगा नौ छिक चौवन, एक जीरो बचा साठ, नौ से कटेगा नौ पच्चे पैंतालीस। क्लियर है? अब पाँच से साठ कितनी बारी कट जाएगा? बारह बारी कट जाएगा। तो समय कितना है दोस्तों? बारह घंटे का समय लगेगा। कितना समय लगेगा? बारह घंटे का समय लगेगा। यही आपका आंसर हो गया, ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन भी आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, यदि किसी संख्या और उसके वर्ग का योग एक सौ बयासी है तो वह संख्या क्या है? देखिए क्वेश्चन में क्या कह रहा है, कोई संख्या है x, ठीक है, और उस संख्या के वर्ग का योग, क्लियर है, कोई संख्या x और x के वर्ग, ठीक है, x कोई संख्या है x, यदि किसी संख्या और उसके वर्ग, कोई संख्या x और उसके वर्ग का योग, प्लस का मतलब क्या है, योग कितना होना चाहिए, एक सौ बयासी होना चाहिए, ये कह रहा है। वो संख्या क्या होगी? ऐसा क्वेश्चन आपको मिलेगा, क्या करना है, एक्स वाई कुछ भी नहीं मानना है, आपको ऑप्शन से ही सॉल्व कर देना है। सबसे पहले क्या करते हैं, पहला ऑप्शन ले लेते हैं, 91 दे रखा है, 91 ले लिया, ये कोई संख्या हो गई, और इस संख्या का क्या करेंगे, वर्ग, मतलब 91 का क्या करेंगे, वर्ग, इनका योग कितना होना चाहिए हमारा, एक सौ बयासी होना चाहिए। तो 91 का वर्ग कितना होता है, सबसे पहले तो आप 90 का वर्ग ले लो, 90 का वर्ग कितना होता है दोस्तों, कितना होता है, इक्यासी सौ होता है। ये तो 90 का वर्ग ही इक्यासी सौ हो गया, हमें तो कितना चाहिए, एक सौ बयासी, तो ऑप्शन नंबर ए आपका गलत हो जाएगा, ये तो बहुत ज़्यादा जा रही संख्या। दूसरा ऑप्शन ले लेते हैं 13, ठीक है, 13 हो गई संख्या, और इस संख्या का वर्ग ले लेते हैं। क्लियर है, कितना होना चाहिए, एक सौ बयासी होना चाहिए। तो 13 हो गया प्लस 13 का स्क्वायर कितना होता है, 169 होता है। क्लियर है, अब दोनों को हम जोड़ेंगे, तेरह वन सिक्सटी नाइन कितना होता है, वन एट्टी टू होता है, एक सौ बयासी होता है। तो 13 ही क्या हो जाएगा, हमारा सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है, वो संख्या ली, उस संख्या का वर्ग किया, दोनों का योग किया, एक सौ बयासी आ गया। क्लियर दोस्तों, बात समझ में आ गई। तो ऐसा क्वेश्चन आपको मिलेगा, क्या करेंगे, ऑप्शन से ही सीधा उसे सॉल्व करना है। ठीक है दोस्तों, अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, यदि दो संख्या का योग 75 है एवं उनके वर्गों का अंतर 1500 है तो दोनों संख्याओं का अंतर क्या है? क्लियर दोस्तों, देखिए कोई दो संख्या है, पहली संख्या आपने x मान ली, दूसरी संख्या y मान ली। क्लियर दोस्तों, इन दोनों संख्याओं का योग कितना है, 75 है। क्लियर है, यदि दो संख्या का योग कितना है 75, तो x और y का योग कितना हो गया दोस्तों, 75 हो गया। यहाँ तक तो कोई डाउट नहीं होना चाहिए। दो संख्याओं का योग कितना है, 75, x और y कोई दो संख्या है हमारे पास। अब क्या कह रहा है कि उनके वर्गों का अंतर कितना है, 1500।
तो दो संख्या कौन सी हमारे पास, एक x थी एक y थी। क्लियर है। इनके वर्गों का अंतर मतलब वर्ग कीजिए दोनों का, अंतर का मतलब क्या है, माइनस करेंगे, ज़्यादा में से कम को घटाएंगे। कितना दे रखा है, पंद्रह सौ दे रखा है। क्लियर दोस्तों, x माइनस वाई स्क्वायर दोनों का कितना दे रखा है, पंद्रह सौ। अब पूछा गया है दोनों संख्याओं का अंतर क्या है, इनका अंतर पूछा गया है क्या है। तो आप इसे देखिए, सबसे पहले क्या दे रखा है, X square minus Y square. तो आपको फॉर्मूला इसका याद होगा दोस्तों, X square minus Y square बराबर क्या होता है, बता देता हूं मैं दोस्तों आपको। यहाँ पर X square minus Y square बराबर क्या होता है, एक्स प्लस वाई, क्लियर है, एक्स माइनस वाई। ये दोस्तों आपका X square minus Y square बराबर फॉर्मूला होता है। X square minus Y square बराबर कितना दे रखा है, पंद्रह सौ, तो इतने के बराबर आप पंद्रह सौ लिख दीजिए, कोई डाउट नहीं होना चाहिए। एक्स प्लस वाई आपको कितना दिया गया है, एक्स प्लस वाई पचहत्तर दिया गया है, पचहत्तर लिख दिया, multiply X minus Y. Clear दोस्तों, कितना है, एक्स माइनस वाई दे रखा है। क्लियर है, जब यहाँ पर कोई साउंड नहीं होता है वहाँ पर क्या होता है, मल्टीप्लाई। क्लियर दोस्तों, तो यहाँ पर मल्टीप्लाई में दे रखा है एक्स माइनस वाई, और आपसे क्या कहा गया है, दोनों संख्याओं का अंतर। अंतर क्या मतलब है, माइनस, पहली संख्या एक्स है, दूसरी संख्या वाई है, दोनों का अंतर प्राप्त करना है, तो अंतर का मतलब क्या है, माइनस कर लीजिए। अब देखिए यहाँ पर पचहत्तर मल्टीप्लाई में है, तो पचहत्तर से इसको कटा देंगे। क्लियर है, तो कितनी बारी जाएगा, पचहत्तर दूनी डेढ़ सौ कट गया, एक जीरो बचा मतलब बीस। क्लियर दोस्तों बात, यहाँ पर बचा दोस्तों आपका बीस। क्लियर, अब इधर बचा है बीस, इधर क्या बचा, एक्स माइनस वाई, पहली संख्या एक्स दूसरी वाई, दोनों का अंतर पूछा था, दोनों का अंतर कितना हो जाएगा दोस्तों, बीस हो जाएगा। यही आपका सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। क्लियर है, बात समझ में आ गई। दो संख्याएं थी एक्स और वाई, हमने दो संख्या ले ली, दोनों का योग पिचहत्तर दे रखा है, लिख लिया, कोई डाउट नहीं होना चाहिए। यहाँ पर क्या कह रहा है कि उनके वर्गों का अंतर आपको दे रखा है, मतलब X square minus Y square, वर्गों का अंतर हो गया कितना, पंद्रह सौ। अब इसका फॉर्मूला क्या होता है, X square minus Y square बराबर क्या होता है, X plus Y into X minus Y. X square minus Y square आपको पंद्रह सौ दे रखा है, लिख लिया। एक्स प्लस वाई आपको पचहत्तर दे रखा है, लिख लिया। एक्स माइनस वाई मतलब इनका अंतर आपको फाइंड करना है, पचहत्तर से पंद्रह सौ बीस बार कट गया, इधर क्या बचा एक्स माइनस वाई, यही क्या आ गया दोस्तों आपका आंसर आ गया। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये क्वेश्चन भी आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। दोस्तों यदि वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और दोस्तों में भी शेयर करें। यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिए दोस्तों। धन्यवाद।